Jad Hadid और Jiya Shankar को लेकर दिए गए एक स्टेटमेंट को लेकर अब देखिए Abhishek Malhan सुर्खियों में बने हुए हैं। मैं आपको बता दूं, Abhishek Malhan की ने एक स्टेटमेंट दिया था जैद और हदीद जैद और जिया को लेकर एक स्टेटमेंट दिया था, फादर डॉटर वाली स्टेटमेंट, जिसको लेकर अब बवाल मच गया है पूरे ट्विटर से लेकर पूरे सोशल मीडिया पर। आपको बता दूं, Weekend Ka Vaar के एपिसोड में उनके एक स्टेटमेंट को, Abhishek Malhan के एक स्टेटमेंट को मिसकोट करके बिग बॉस के मेकर्स ने you know as a statement पेश किया और जब वो बात Jiya Shankar और जैद तक पहुंची तो बवाल मच गया उस बात का, you know, क्योंकि उसमें बहुत ही गंदा एक कोट की गई थी स्टेटमेंट, you know. लेकिन Abhishek Malhan की एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें क्लियरली क्लियरली वो बोलते हुए नजर आ रहे हैं भैंस की आंख, ना कि you know कोई और गाली दी गई है उस स्टेटमेंट में अभिषेक की तरफ से, लेकिन ऐसा प्रेजेंट किया गया है कि वो गाली दे रहे हैं, you know. अब इसको लेकर पूरा बवाल मच गया है। मैं आपको बता दूं, अभिषेक की माँ यानी कि Dimple Malhan ने भी अपने ट्विटर पर बिग बॉस के मेकर्स को बहुत ही ज़्यादा फटकार लगाई है। देखिए, Dimple Malhan का कहना है कि अभिषेक कभी भी ऐसा नहीं बोल सकता है, हमारे जो उसकी जो स्टेटमेंट है उसको मिसकट करके जो है मेकर्स द्वारा चलाया जा रहा है Weekend Ka Vaar में, और वो चाहती हैं कि उसको जल्द से जल्द रेक्टिफाई किया जाए। उन्होंने कहा कि you need to rectify this as soon as possible and उसके स्टेटमेंट को मिसकट किया जा रहा है। इसके साथ ही उन्होंने वो वीडियो भी प्ले किया है, शेयर किया है, जिसमें Abhishek Malhan पूरा वो स्टेटमेंट बोलते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें क्लियरली वो भैंस की आंख बोलते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें कोई गाली नहीं है, इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है। जो दिख रहा है कैमरे पे, जो जैद और जिया के बीच में दिख रहा है, you know, और ये स्टेटमेंट खुद जैद का है, फादर डॉटर वाला, बेटी वाला, तो then clearly नज़र आ रहा है कि आप किस तरह का रिलेशनशिप जो है वो पोर्ट्रे करना चाह रहे हो, you know, बोल आप कुछ और रहे हो और करते आप कुछ और हो, तो क्लियरली वो समझ आ रहा है। उसमें Abhishek Malhan ने अगर वो स्टेटमेंट पास किया है तो then I don't think so that उसमें कुछ भी गलत चीज़ है। फिर भी वो लड़का इतना ज़्यादा दिलेर है, फिर भी वो लड़का इतना ज़्यादा you know इतना ज़्यादा जिगरी है कि उसने माफ़ी मांगी उस चीज़ के लिए जिसके लिए उसको माफ़ी मांगनी ही नहीं चाहिए थी, लेकिन फिर भी उसने कान पकड़ के दोनों Jiya Shankar से माफ़ी मांगी है, जैद से माफ़ी मांगी है। मतलब he has that power also to accept his mistakes, even though उसने मिस्टेक की ही नहीं है, फिर भी।